अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज है WordPress Course की क्लास नंबर 3, जिसमें हम देखने जा रहे हैं कि आप WordPress को अपने लैपटॉप के ऊपर किस तरह फ्री में इंस्टॉल करवा सकते हैं, localhost करवा सकते हैं। आपने इस क्लास का कोई स्टेप भी मिस नहीं करना, बिकॉज इसमें एक एक स्टेप बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपने कोई एक स्टेप स्किप किया तो आपका WordPress आपके, आपके लैपटॉप के ऊपर फ्री में इंस्टॉल नहीं होगा, और WordPress इंस्टॉल ना हुआ तो फिर आगे काम कैसे करेंगे आप लोग। इसलिए आपने प्रॉपरली इस लेक्चर को देखना है। मैं इसमें क्विज भी पूछूंगा, आपकी असाइनमेंट भी होगी जो कि आपने कंप्लीट करना होगी इस वीडियो क्लास के बाद। ओके हो गया। और इससे भी इंपॉर्टेंट ये कि जो लास्ट क्लास थी, सेकंड क्लास थी, जो आपके सामने नजर आ रही है, बहुत लो रिस्पॉन्स आया आपका। फर्स्ट क्लास का बहुत ज़बरदस्त अमेजिंग रिस्पॉन्स था, 2000 प्लस इसके लाइक हैं फर्स्ट क्लास के। और मुझे बहुत ही अच्छा लगा था कि एटलीस्ट 2000 स्टूडेंट्स तो ऐसे हैं ना कि जो ये स्किल सीखना चाह रहे हैं। और सेकंड क्लास में 1100 तक आ गए हैं आप लोग, इससे भी कम आ गए हैं, अच्छी बात नहीं है। रिस्पॉन्स अच्छा करें। फिर आप लोग कहते हैं हमारे पास पैसे नहीं है, हम फी नहीं दे सकते हैं, हम स्किल नहीं सीख सकते। जब आपको कोई फ्री में सिखा रहा है, पेड कोर्सेज फ्री में, तो और क्या चाहिए आपको? स्किल सीखें। हमेशा जो फ्री की चीज़ होती है ना, यूजलेस नहीं होती। आपको मैं वैल्यू दे रहा हूँ आप लोगों के लिए। सो अच्छा रिस्पॉन्स करें, इस कोर्स को कंटिन्यू रखते हैं। मैं आपको ना सिर्फ WordPress सिखाऊंगा, अगर आपका अच्छा रिस्पॉन्स रहा तो मैं आपको ब्लॉगिंग भी सिखाऊंगा फ्री में इसी चैनल के ऊपर। सो रिस्पॉन्स करें, अपनी अटेंडेंस को मार्क करें। अटेंडेंस को कैसे मार्क करना है, आपने लाइक का बटन प्रेस करेंगे ना, आपने 2000 लाइक पूरे कंप्लीट करने हैं, अटेंडेंस आपकी मार्क हो जाएगी। फिर मैं नेक्स्ट लेक्चर, फोर्थ लेक्चर लेके आऊंगा। जितना जल्दी रिस्पॉन्स आएगा उतनी जल्दी लेक्चर आएगा, उतनी जल्दी आपका ये कोर्स कंप्लीट होगा और आपके हाथ में स्किल होगा। स्किल होगा तो आप ऑनलाइन पैसा भी बना सकेंगे। तो चलिए चलते हैं वीडियो के ऊपर, सारे स्टेप आपको फॉलो करवाता हूँ वन बाय वन करके कि किस तरह हमने WordPress को फ्री में अपना localhost करवाते हुए इंस्टॉल करना है अपने लैपटॉप के ऊपर। जैसे कि दूसरी क्लास में हमने डी ड्राइव में अपना एक XAMPP सर्वर इंस्टॉल किया था। आपने किसी और ड्राइव में किया होगा, कोई मसला नहीं है। आपने XAMPP सर्वर का जो फोल्डर है उसको ओपन करना है। यहाँ पर ये देखिए XAMPP सर्वर का फोल्डर आप ओपन कीजिएगा और इसमें जो आपका कंट्रोल है यहाँ पर ये देखें सबसे नीचे आ जाए XAMPP कंट्रोल, आपने इसको डबल क्लिक करके ओपन कर लेना है। जैसे ही आप इसको डबल क्लिक करके ओपन करेंगे आपके सामने ये विंडो ओपन हो जाएगी। आपने सबसे पहले अपाचे को स्टार्ट कर लेना है। यहाँ पर ये देखिए अपाचे को स्टार्ट कीजिएगा। जब आप अपाचे को स्टार्ट कीजिएगा ग्रीन कलर का हो जाए, देन माई को आपने स्टार्ट कर लेना है। जब आप ये दोनों स्टार्ट कर लेंगे तब हम अपना काम स्टार्ट करेंगे, तभी हमारी localhost यहाँ पर रन हो सकेगी और हमारा यहाँ पर काम होगा। अब आपने अपने ब्राउजर को ओपन कर लेना है और यहाँ पर टाइप करना है localhost, localhost slash P H P my admin, ठीक है, localhost slash P H P my admin जब आप लिखेंगे तो आपके सामने माई पी एच पी एडमिन का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपने माई एसक्यूएल database क्रिएट करनी है, न्यू database क्रिएट करनी है आपने। ये वाली database ही आपके WordPress के साथ कनेक्ट होगी, आपका सारा डाटा इसमें स्टोर होगा। इसलिए आपने नई database क्रिएट करनी है। आपने सिंपल क्या करना है, यहाँ पर न्यू का जो बटन नजर आ रहा है ना, न्यू के बटन पर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद आपने यहाँ पर अपनी database का नाम रखना है। database का नाम आप क्या रखेंगे, देखें सबसे इंपॉर्टेंट है, आपने database का नाम वही रखना है जो आप अपनी website का नाम रखना चाह रहे हैं, क्योंकि यही बार बार यूज़ होगा। इसमें कोई स्पेस नहीं होनी चाहिए, कोई स्पेशल करेक्टर नहीं होने चाहिए, मैक्सिमम आप अंडरस्कोर ऐड कर सकते हैं। सो मैं यहाँ पर अपनी database का नाम रख रहा हूँ जो मैं अपनी website का नाम रखने जाऊँगा बाद में, आप कोई भी अपनी मर्जी से रख सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं अपने चैनल के नाम से यहाँ पर रख लेता हूँ 90SMENTOR के नाम से ही। मैं यहाँ पर अपनी database का नाम रख रहा हूँ 90SMENTOR ब्लॉग, आप कोई भी रख लीजिए, फिर बता रहा हूँ। और आपने साथ ही यहाँ पर ये देख लीजिए, स्पेलिंग में कोई भी स्पेस नहीं होनी चाहिए, कोई भी स्पेशल करेक्टर नहीं होने चाहिए। और उसके बाद यहाँ पर आपने करना क्या है कि क्रिएट के बटन पर क्लिक कर देना। जैसे आप क्रिएट के बटन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर ये लेफ्ट साइड पर देखें आपकी database क्रिएट हो चुकी है 90SMENTOR ब्लॉग के नाम से। अगेन आप कोई भी अपनी मर्जी से नाम चूज कर सकते हैं। अब आपने क्या करना है, अब आपने करना यह है कि आपने नया browser ओपन कर लेना है। यहाँ पर साइड पे टैब से एक नया browser ओपन करके यहाँ पर आपने लिखना है wordpress.org, डॉट कॉम नहीं, wordpress.org जब आप लिखेंगे और यह इस website से आपको फ्री में WordPress मिलेगा। आपने गेट WordPress के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर भी क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर गेट WordPress के ऊपर जैसे मैं क्लिक करूंगा, यहाँ पर ये देखिए आपके सामने ये विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ से लेटेस्ट वर्जन जो होगा आपके सामने होगा। आपने download WordPress 6.22, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। देखिए 23 MB का है ये। जैसे ये डाउनलोड होता है मैं इंस्टॉल करके आपको दिखाता हूँ। आपने यहाँ पर राइट क्लिक करके शो इन फोल्डर पे क्लिक करना है और आपकी डाउनलोड फोल्डर में यह पड़ा होगा। यहाँ से राइट क्लिक करके आपने इसको कॉपी कर लेना है। जैसे आप कॉपी करेंगे, आपने अब क्या करना है, XAMPP folder जो आपकी डी ड्राइव में है उसको ओपन करना है। यहाँ पर देखिए XAMPP server को मैंने इसको ओपन किया और यहाँ पर आपको एक फोल्डर तलाश करना है जिसका नाम है जी, यहाँ पर ये देखिए एच डी डॉक्स, ठीक है। यहाँ पर ये देखिए आपको अभी नजर आता है एच डी डॉक्स। यहाँ पर ये देखिए इस फोल्डर पर एच डी डॉक्स पे आपने क्लिक करना है। एच डी डॉक्स पे जब आप क्लिक करेंगे, डबल क्लिक, ये फोल्डर ओपन हो जाएगा। यहाँ पर राइट क्लिक करके आपने WordPress की सेटअप को यहाँ पर पेस्ट कर देना है। जैसे आप पेस्ट करेंगे देन आपने इसके ऊपर राइट क्लिक करना है इसी फोल्डर के ऊपर। जैसे आप राइट क्लिक करेंगे एक्सट्रैक्ट हेयर के ऊपर आपने क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए एक्सट्रैक्ट हेयर के ऊपर आप क्लिक करेंगे, आपका ये फोल्डर अनजिप हो जाएगा। जैसे ये फोल्डर अनजिप होता है, यहाँ पर ये देखिए अब इस जिप फाइल की जरूरत नहीं है, आपने राइट क्लिक करके इसको डिलीट कर देना है बिकॉज हम अनजिप कर चुके हैं। यहाँ पर ये देखिए ऊपर आपको WordPress नजर आ रहा ना। अब आपने इसके ऊपर राइट क्लिक करके इसको रीनेम करना है। रीनेम क्या करना है, आपने सेम अपनी database को जो नाम रखा था 90SMENTOR ब्लॉग या कोई भी आपने और नाम रखा हो, आपने सेम नाम यहाँ पर इस फोल्डर का रखना है, इस WordPress के फोल्डर का रखना है। रीनेम कर लिया। रीनेम करने के बाद आप एंटर प्रेस कर दीजिएगा। एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर ये देखिए, ये देखिए फोल्डर ओपन किया है, इसमें सारा का सारा सेटअप भी नजर आ रहा है WordPress का। किसी चीज को आपने छेड़ना नहीं है, आपने क्या करना है बैक पे चले जाना। ये देखें 90SMENTOR का फोल्डर है। अब, अब हमने नेक्स्ट क्या करना है, हमने एक नया browser ओपन करना है और ये वाले स्पेलिंग जो मैं आपको बता रहा हूँ ये याद रखने हैं, browser के अंदर लिखने हैं आपने। यहाँ पर ये देखिए आपने लिखना है localhost Localhost slash 90SMENTOR blog, जो कि मैंने अपनी database का नाम भी क्रिएट किया है और अपने फोल्डर का नाम भी क्रिएट किया है, और एंटर प्रेस कर देना है। ठीक है, जैसे ही आप एंटर प्रेस करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह की विंडो नजर आ जाएगी। यहाँ पे देखिए localhost slash 90SMENTOR blog, और यहाँ पे ये देखिए WordPress का सेटअप आपके सामने नजर आ रहा है। अब यहाँ से अपने WordPress का सेटअप स्टार्ट कर देना है। आपने अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट करनी, मैं इंग्लिश सेलेक्ट करूंगा, कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करूंगा। अब आपने क्या करना है कि WordPress के इस सेटअप के ऊपर अगेन database का नाम रखना है, क्योंकि ये वाली database और MySQL database मैच होनी चाहिए। ठीक हो गया। उसके बाद आपने database का username रखना है, database का password, database होस्ट और टेबल प्रीफिक्स, और आपने लेट्स गो के बटन पर क्लिक कर देना है। अब देखें यहाँ पर ये देखिए WordPress database name, same नाम रखना है जो आपकी website का नाम है, जो आपकी database का नाम है, 90SMENTOR blog. फिर बता रहा हूँ, ये मैं अपना अपनी मर्जी से नाम लिख रहा हूँ, आप कोई भी लिख सकते हैं, आप अपना नाम यूज कर सकते हैं, अपने ब्लॉग का नाम यूज कर सकते हैं, कुछ भी रख लीजिए, लेकिन database फोल्डर का नाम सेम होना चाहिए। यहाँ पर देखिए, जैसे मैं आपको बता भी देता हूँ, ये देखिए localhost पे गया अपनी database में, ये देखिए 90SMENTOR सेम रखा, सेम नाम रखा है, फोल्डर का भी सेम नाम रखा है, आपने भी ऐसे रखना है। ठीक हो गया जी। अब देखें नेक्स्ट क्या करना है। जैसे अब आप अपनी database का नाम रख लेंगे, नेक्स्ट आप आपने करना है कि username यहाँ पर क्रिएट करना है अपनी database का, और username हमेशा आपने लिखना है रूट। यहाँ पर ये देखें 90SMENTOR blog लिख लिए, यहाँ पर देखें username root, R double O T root. आपने हमेशा अपने localhost के ऊपर यही username रखना है अपनी database का, और password आपने ब्लैंक छोड़ देना है, कोई ज़रूरत नहीं password की, ये आपने ज़रूर ब्लैंक छोड़ना है। और database होस्ट नेम आपने localhost ही रहने देना है, और टेबल प्रीफिक्स भी आपने डब्ल्यू पी डैश ही रहने देना है। अगेन बता रहा हूँ, आपने ये लास्ट दो चीज़ों को नहीं छेड़ना, सिर्फ ऊपर दो वाली चीज़ों को आपने सेटअप करना है। ठीक हो गया। जब आप ये सारी चीज़ें कर लें, देन आपने यहाँ पर सबमिट के बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर ये देखिए अब आपको ये बता रहा है कि सब कुछ ठीक है, अब आपका WordPress कम्युनिकेट कर सकता है आपकी database के साथ। मैं फिर बता रहा हूँ, अब आपका WordPress जो है आपकी database के साथ कनेक्ट होने जा रहा है, क्योंकि हमने प्रॉपर सेटअप इसका कर लिया। हम रन installation के ऊपर जैसे क्लिक करेंगे, यहाँ पर ये देखिए रन installation के ऊपर जैसे हमने क्लिक किया, ये देखिए यहाँ पर जो भी आप सेटिंग करेंगे वो यूज होंगी आपके WordPress के अंदर लॉगिन होने के लिए। सो सबसे पहले अपनी साइट का टाइटल रख लीजिए, सेम टाइटल database वाला, अपनी website वाला 90SMENTOR blog सेम वही रखना है आपने। यहाँ पर आपने username क्रिएट कर लेना है, आप कोई भी रख लीजिएगा, एडमिन रख लीजिए, मैं भी एडमिन रख लेता हूँ, आप भी एडमिन रख लीजिए। ओके होगा जी। उसके बाद आपने password यहाँ पर हल्का सा सिलेक्ट कर लेना है, क्योंकि ये localhost के ऊपर है, कोई भी इसको हैक नहीं कर सकता। एडमिन रख लेते हैं, वीक है, आपने कंफर्म यूज वीक password के ऊपर चेक मार्क जरूर करना है। अगर आप चेक मार्क नहीं करेंगे तो ये password जो हल्का password है ये काम नहीं करेगा। चेक मार्क करने के बाद आपने स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पर आपने ईमेल एड्रेस ज़रूर लिखना है। अगर आपका username काम नहीं करेगा तो आपका ईमेल एड्रेस काम किया करेगा। यहाँ पर आप कोई भी अपना ईमेल एड्रेस लिख लीजिएगा। जैसे आप यहाँ पर अपना ईमेल एड्रेस लिखेंगे, सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ आने वाली है वो नीचे वाली है, वो आपको बता देता हूँ। यहाँ पर देखिए सर्च इंजन विजिबिलिटी, ये आपने चेक मार्क नहीं करना। यहाँ पर अगर आपने चेक मार्क कर दिया तो इससे क्या होगा कि आपकी website जब आप लाइव करेंगे होस्टिंग, पेड होस्टिंग के ऊपर, गूगल में इंडेक्स नहीं होगी।
ये डिस्करेज करेगा, ठीक है, जब आपने इसको चेक मार्क किया होगा। अगर आपकी वेबसाइट गूगल में इंडेक्स ही नहीं होगी तो फ़ायदा क्या वेबसाइट बनाने का। सो इसको आपने चेक मार्क नहीं करना, इसको अनचेक रहने देना। ये जो मैंने चेक किया ना, इसको अनचेक करके मैं ब्लैंक छोड़ दूंगा। अब ये ठीक हो गया। अब मैंने क्या करना है, ये सारी चीज़ें जब कंप्लीट हो जाए, install wordpress के ऊपर मैंने क्लिक करना है। सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया ना। अब यहाँ पर username password डालकर आप लॉगिन कर सकते हैं, लेकिन जो नए लोग होंगे उनको ये बार बार विंडो नजर नहीं आएगी। सो दोबारा से वो WordPress के अंदर लॉगिन कैसे हो सकते हैं वो अब मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर ये देखिए, आपने नया ब्राउजर ओपन कर लेना है। जब जब आपने अपने WordPress के पैनल में लॉगिन करना है, आपने ये एड्रेस हमेशा टाइप करना है, localhost. आपने ब्राउजर में जाना है, localhost, यहाँ पर ये देखिए मैं localhost लिख रहा हूँ, स्लैश आपकी वेबसाइट का नाम, जैसे कि मेरी वेबसाइट का नाम है 90SMENTOR blog, slash W P dash admin, ये हमेशा आपने लिखना है और एंटर प्रेस कर देना है। जैसे आप एंटर प्रेस करेंगे आपके सामने ये विंडो शो हो जाएगी लॉगिन वाली। यहाँ पर अपना username आपने लिखना है, अपना password लिखना है। अगर आप username नहीं लिखना चाहते, यहाँ पर अपना ईमेल एड्रेस लिख लीजिएगा सेम जो आपने वहाँ पर लिखा था, और अपना password सेम जो आपने वहाँ पर लिखा था, और लॉगिन के बटन पे आपने क्लिक कर देना है। ये देखिए आपके सामने localhost हो चुका है, आपका WordPress इंस्टॉल हो चुका है सक्सेसफुली। ये देखिए आपके सामने नजर आ रहा है ना सारा डैशबोर्ड। अब अपनी वेबसाइट किस तरह की नजर आएगी, यहाँ पर ये देखिए आपने इसके ऊपर क्लिक करना है, आपकी वेबसाइट विजिट साइट के ऊपर राइट क्लिक करके न्यू विंडो में ओपन करना है, और ये देखें आपकी WordPress की वेबसाइट भी आपको नजर आ रही है, है ना अमेजिंग। ये वाली वेबसाइट होती है लोगों के लिए जो कि लोगों को नजर आ रही होती है। आपका कंट्रोल पैनल जो WordPress पैनल होता है वो दूसरा होता है, जहां पर मैंने लॉगिन करके दिखाया है। ये वाली वेबसाइट पब्लिकली अवेलेबल होगी और ये वाला पैनल आपके लिए होगा जिस पर आप सारी सेटिंग करेंगे, जिसकी एक्सेस आप अपने क्लाइंट को दिया करेंगे जब आप काम किया करेंगे ये वाला WordPress इंस्टॉल करके। ये तो अभी आप अपने लैपटॉप के ऊपर कर रहे हैं ना, ये सेम चीज़ें जब आप क्लाउड होस्टिंग पे किया करेंगे ये वाला पैनल आपके क्लाइंट के लिए हुआ करेगा, इसके ऊपर वो काम किया करेगा। इस तरह आपने सक्सेसफुली अपने लैपटॉप के ऊपर localhost करवाते हुए अपना WordPress इंस्टॉल करना है। आप लोगों की असाइनमेंट भी यही है कि आपने सक्सेसफुली WordPress को इंस्टॉल करके अपने स्क्रीनशॉट जो कम्युनिटी मैंने ग्रुप दिया हुआ है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, 90SMENTOR कम्युनिटी, आपने वहां पर जाना है और इसका स्क्रीनशॉट वहां पर अपलोड करना है कि आपने सक्सेसफुली अपना WordPress इंस्टॉल कर लिया है। और आप लोगों का क्विज भी बताता चलूं आपको, और आप लोगों का क्विज ये है Quiz No.3, जो कि 3 क्लास का क्विज है कि मैंने कौन-कौन से स्टेप फॉलो किए हैं WordPress को इंस्टॉल करने के लिए localhost के ऊपर। ठीक है, यहाँ पर ये देखिए सारे स्टेप मैंने A B C D F करके लिखे हुए हैं, लेकिन मैंने डाउन में यहाँ पर 4 ऑप्शंस दी हुई हैं, यानी कि आपने सीक्वेंस बताना है कि किस सीक्वेंस के साथ मैंने WordPress को इंस्टॉल किया है इस वीडियो के अंदर। सो मुझे पता चल सके कि आप प्रॉपरली इस लेक्चर्स को देख रहे हैं, प्रॉपरली अंडरस्टैंड कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। सो फ्रेंड, ये था आज का लेक्चर नंबर 3 जिसमें हमने प्रॉपरली WordPress को इंस्टॉल करना सीखा फ्री में localhost के ऊपर। आई होप गाइस आपको ये वीडियो वैल्यूएबल लगी होगी, लेक्चर की प्रॉपरली समझ आई होगी। फिर भी अगर कोई क्वेश्चन है तो कमेंट में जरूर पूछिए। लाइक करें, लाइक करेंगे 2000 लाइक करें, अपनी अटेंडेंस को मार्क करें, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ जो कि फ्री में स्किल सीखना चाहते हैं, वो भी WordPress का स्किल। और इस चैनल 90SMENTOR को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.